दोस्तों, ये है त्रिफला चूर्ण। अब ये आपके आँखों के लिए सबसे सस्ता दवाई है और सबसे अच्छा दवाई है। देखिए, ये स्वामी रामदेव जी बताते हैं त्रिफला चूर्ण से आंखों को धोने के लिए। तो इसके लिए जो है ये आ, इससे आंख धोने से अगर आप सुबह सुबह इसे आंख धोते हैं तो आपका आँख के रोशनी तेज़ी से बढ़ता है और भी जो रोग होते हैं आँख में वो ठीक होते हैं। तो देखिए, ये बहुत ही सस्ता है। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये सिर्फ तीस रुपये का है और एक डिब्बा आप मंगाएंगे तो इससे एक महीना अपने आँखों को धो पाएंगे। तो देखिए, अब मैं आपको बता रहा हूँ कि इससे आपको अपने आँखों को कैसे धोना है। तो दोस्तों, त्रिफला के चूर्ण से अपने आंखों को धोने के लिए आपको एक गिलास पानी ले लेना है और इसमें ये एक चम्मच त्रिफला को डाल लेना है। ये एक ढक्कन है, ये करीब एक चम्मच से थोड़ा सा ज़्यादा ही होगा। इसको अभी हमें क्या करना है कि इस पानी में ऐसे डाल देना है और डाल करके एक आठ घंटे के लिए ऐसे छोड़ देना है। यानी कि अगर आप सुबह पानी में डाल रहे हैं तो फिर शाम को आंख धोएं और शाम को डाल रहे हैं तो फिर सुबह धोएं। आप इसे डाल देंगे तो ये धीरे धीरे पानी के अंदर इसमें सोख लेगा और पानी में भीग जाएगा और फिर ये दिन भर फूलेगा। तो शाम को इसको छान लेना है कपड़े से, सूती कपड़े से। अब देखिए, आपका पास कपड़ा, सूती कपड़ा, मोटा कपड़ा होना चाहिए। ये देखिए, ये है कपड़ा, सूती का कपड़ा है और ये मोटा कपड़ा है। इस मोटे कपड़े से एक दूसरा गिलास पे इस कपड़े को रखेंगे और इसको डाल के और छान लेंगे बढ़िया से, ताकि ये जो चूर्ण है वो उसमें ना जाए। नहीं तो ये चूर्ण अगर आंखों में आपके जाएगा तो फिर आँख में आपको खुजली होने लगेगा। तो इसको सूती कपड़ा से छान लेना है और फिर छानने के बाद जैसे आप पानी के छींटा आँख पे मार के आँख धोते हैं, वैसे ही इस पानी को आँख पे हल्का हल्का छींटा मारना है। मतलब थोड़ा हाथ में कम कम लेना है और फिर आंखों पे मारना है। जैसे पानी से छींटा मारते हैं वैसे मारना है और फिर पूरा पानी आँख पे छींटा मार दीजिए। उसके बाद कपड़े से पोंछ लीजिए, मुंह धो लीजिए, फिर कपड़े से पोंछ लीजिए। ऐसे आप करेंगे, त्रिफला के पानी से आँख धोएंगे तो आपकी आंखों की रोशनी तो तेज़ी से बढ़ेगा ही बढ़ेगा और साथ ही साथ अन्य जो बीमारियां होते हैं आंखों में वो भी ठीक होते हैं। तो देखिए, आप अपने वैद्य या चिकित्सक से परामर्श ज़रूर ले लें और इसके बाद ही इसका इस्तेमाल करें। मैंने रामदेव जी इसके बारे में बताए थे और मैं काफ़ी दिन से इसका इस्तेमाल कर रहा हूँ। मुझे थोड़ा दूर नज़दीक वाला रोशनी थोड़ा कम दिख रहा था, तो मैंने इसका जब से इस्तेमाल किया एक हफ्ते में ही ठीक होने लगा था और अब तो मेरा आँख ठीक हो चुका है पूरा। तो इसलिए मैंने सोचा कि अपने यूट्यूब चैनल पर एक वीडियो बना देता हूं ताकि अन्य लोगों को भी इसका फ़ायदा मिल सके। ये सिर्फ तीस रुपये का त्रिफला का डब्बा से आप एक महीने तक आँख धोएंगे और ये आपके आंखों की सभी तरह की बीमारियां को ठीक करता है। देखिए इसमें क्या क्या डला है, आप इसमें चेक कर सकते हैं। तो इस वीडियो को यहीं पर समाप्त करते हैं। धन्यवाद।